पहले भी ये थे, 18 साल से BJP NDA की सरकार थी, तब भी ये थे, उसके पहले भी लागु यादर्गी के समय में थे नमस्कार सिटी पोस्ट लाइब में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ वसीर बिहार की I.S. हरजीत कौर जो इन दिनों काफी सुर्खियों में हैं, एक कारेकरम में एक लड़की से ऐसा बात वो कर देती हैं, जिस से काफी बिवाद छिर जाता है अब इस पर जाप सुप्रीमो पपु यादव ने बरा बयान दिया है और मुकमंतरी नितीश कुमार से ये मांग कर दी है कि हरजीत कौर को ततकाल सस्पेंड किया जाए या तो हटाया जाए सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं जाप सुप्रीमो पपु यादव कि कभी कोई अंडस्टक बेटियों को लेके मां को लेके बेहनों को लेके पत्नी को लेके नहीं हो मैं बार बार कह रहा हूं कि हमेशा जिस तरीके से इस देश में इस्थिती है और लगातार गरीव कमजोर तबके के बेटियों पर बलादकार की संख्या बड़ी है छेखानी बड़ी है इसमें सबसे बड़ी भूमी का उपर से नीचे लगब नाइटी नाइटी टू पर किसद लोग आपन पॉर्ण देखना सेक्स्वल जो एड़र्ट पिक्शर है उसको देखना गाने को देखना इन सब को बेंट करना होगा और मैलाओं के लिए कोड अफ कंड़क बनाना होगा कि जो मैलाओं का अन्रेस्टक्ट करता हो देता हो पदादिकारी हो कौमन हो उस पर सब्च कारवाई हो और सजा मुकर्रर हो स्पीडी ट्रायल हो मैलाओं के रेस्टक्ट के साथ कतरी कंपरमाईज नहीं करना चाहिए सस्पेंट किया गया ताकि फिर किसी की हिम्मत मैनाओं के खिराप इतनी अवद्रता और गंदे शब्दों में एक बेटियों को दिमोर्लाइज करना यह खतरनाक है यह सही नहीं है बेटी के साथ जंता के बारे में जिस तरीके की बात कही गई वह भी सही नहीं इतने चहते अपसर हैं सरकार के और इस तरह के बात करना यह कहीं ने कहीं क्या पॉल्टिक्स से जुड़ा हुआ कुछ है सर नहीं इसमें राजनितिये भैठी इसको राजनिती से कते ही मत जोड़े पहले भी यह थे 18 साल से बीजेपी एंडिये की सरकार थी तब भी यह थे उसके पहले भी लागु यादर जी के समय में थे कर्येक्टर रही हैं मैं हर जीत कोड़ी से ऐसी उमीद नहीं करता था लेकिन उनको स्रया देता हूँ इमांदारी का मतलब है आच्रन चाहित्र चिंतन में इमांदार होना घर में महिलाओं का रेस्पेक्ट नहीं है बाहर क्या होगा हमें हर आदमी को महिलाओं को उंचा सम्मान ही नहीं अपने से ज़्यादा है उनके जिन्दगी के लिए महिलाओं के रिस्पेक्ट के लिए ही नहीं हमें इंटर्नल महिलाओं के रिस्पेक्ट की बात करनी परे बिल्कुल ये जो तुर्ण दो तरीके की जो महिलाओं को लेकर की सोच है लोगों के भीतर ये दुनिया की सबसे खतर ना सोच और महिलाओं का रेस्पेक्ट अदि जीवर में चाहते हो न ये जो पौर्ण देखना है भलगर पिक्चर है भलगर गाने है मिश्कौल मारला तक किस देव काहो अतारा मसेनिया के पीछ देव ये सब गाने पीछा आगा ये महिलाओं के रेस्पेक्ट को खोता है ये सिर्फ ये जो बात आप कर रहे हो कि आयस ने कहा निरोधक भी देना पड़ेगा ये जिन्दगी में अब ऐसे मुझको लगता है कि पूरी फ्रीडम और आजादी हमेशा ऐसे लोगों को मिलते रहे दस सालों तक पंद्रह सालों तक साथ सालों तक एक ही जगह पर और वो विभाग भी आज तक नहीं सुदरा कभी केके पाठक के नाम पर कभी इनके नाम पर कभी किसी के नाम पर कभी हर्दीद जी के नाम पर अर्जोद जी के नाम पर भी आप और भी लोग है ना अब सरकार इन पर क्या कारवाई करें नितीश कुमारगी का सबसे बड़ा भोंट महिला है तो इससे बड़ा खतरना की पाकिस्तान बना दो भोंट आपको बान जाने परसोती के हला आपको क्या पता की धर्द क्या होता है भोंट लेना आप तो पौर के एक बार A.C. से निकलते ही नहीं हो यहाँ भोंट लेने के बार भी दुनिया में जो अच्छे पॉलिटिशन है उसको जमीन पर ही नहां समाज बात को कभी मानने वाले कौवनिश को मानने वाले हम दंग्चिन पंध और अंपंध की बात नहीं करें लेकिन जिस तरीके की बात कही है ये complete प्रूप से discipline का मामला है इस पर एक्सल लेने चाहिए government को तो सुना आपने पपु यादब को जो इनसारी बातों पर तीखी पर्तगिरिया देते हुए कहा है कि हरजित कौर से ऐसी उम्मीद नहीं थी बिहार के बीटियों का ये अफमान है जो एक महिला होकर के खुद ऐसा बयान दे रही है बता दे कि हरजित कौर ने भरे मंद से लड़कियों से ये कहा था कि तुम किसी से क्यों कुछ मांगती हो लड़कियों ने मांग की थी सैनेटरी नैपकीन की लेकिन उने कुछ ऐसा बयान दे दिया कि उन्होंने कहा कि अभी आप जिनस मांगोगी मेक अप का सामान मांगोगी कभी गर्व निर्योधक मी मांगोगी तो कहीं न कहीं ऐसा बयान देने से हरजीत कौर अभी सुर्खियों में है और लगातार कई दल के जो नेता हैं वो मांग कर रहे हैं कि इनको तत्काल हटाया जाए और साब तोर पर कल मुख मंतरे निर्दीश कुमार ने भी कहा है कि अगर ऐसा कुछ होगा अगर उनने कुछ ऐसा बयान दिया है जिससे लोगों के भावनाओं को आहत पहुंची है तो उनको हटाया जाएगा या फिर कारवाई की जाएगी खिलाल इसकोर में तहीं बन रहे हमारे साथ धन्यवाद